स्पिरिचल फैट्स इस प्रोग्राम में मैं नितिन आपका प्रबईश्य मस्य में स्वागत करता हूँ आज का हमारा विशे है मोक्ष मुफ्त क्यों है जिहाँ दोस्तों मोक्ष मुफ्त क्यों है हर व्यक्ति मोक्ष की तलाश कर रहा है हर धर्म मोक्ष की अवशक्ता बताता है यह संसार मनुश्य की आखरी मन्जिल नहीं है आत्मा उसके शरीर से निकल कर आगे चली जाएगी और शरीर मिट्टी में मिल जाएगा यह तो हम सभी जानते है मुक्ति, मोक्ष, उद्धार या स्वर्क पात करना तो हर व्यक्ति चाहता है वो यह नहीं चाहता कि उसके आत्मा अनंत नर्ग की पिड़ाओ को सहे इसलिए आने वाले कल से भैबित होकर हर व्यक्ति मोक्ष की किमत देनी की कोशिश कर रहा है धनवन अपने धन से, गरीब अपने श्रम और कर्म से और बुद्धी जीवी लोग अपने ज्यान और समझ से मोक्ष प्राप्त करनी की कोशिश करते हैं दोस्तों, क्या हम उस परमेश्वर को जिसने मनुष्य की और इस स्रिष्टी की रचना की है उसी के स्रिष्टी में से निकाल कर मोक्ष की कीमत दान दक्षिना के रूप में दे सकते हैं क्योंकि यह सब कुछ तो परम परमेश्वर का है परमेश्वर के महन ब्रह्मान में पृत्वी एक धूल की गन के समान है और मनुश्य एक छोटे जिवानों के समान और अब सवाल ये है कि यह छोटा जिवानु की तरह मनुश्य अपने घमण और गर्ग से इस असिमित सिस्टी के बनाने वाले परमेश्वर को अपने मोक्ष के लिए कुछ भोतिक वस्तू या धन या प्रयास या श्रम कीमत के रूप में देना चाता है यह तो इस अपरादी वेक्ति के समान हुआ जो एक धनी राजा को एक रुपया दान अपने अधर्म की कीमत के रूप में देकर खुश करना चाता था क्या इस रास्ते से मुक्ति की आशा है आप मेरे साथ आवश्य सहमत होंगे कि यह रास्ता असंभव है दोस्तो अब हमें यह देखना है कि क्या कर्मतान से मोक्ष प्राप्ति हो सकती है मात्र अच्छे कर्म से मोक्ष क्यों हसिल नहीं होता है वो इसलिए कि पाप केवल कर्म से ही नहीं पर हमारे विचारों और उदेशों में बीच के रुप में चिपा हुआ हमारे मन और रिदे में बसा हुआ रहता है हत्या पाप का बहारिफल है पर इसका छुपा हुआ बीच ग्रोध है जैसे बलातकार पाप का बहारिफल है पर इसके छिपे बीच कामुकता और वासना के गंदे विचार रिदे में है चोरी पाप का बहारिफल है पर इसका बीच लालच के रूप में रिदे में है तो परिणाम यह है कि फल रूपी कर्मों के सुधार से या निवारन से पाप का बीच जो हमारे रिदे और मन में है वो नहीं निकलता है पापी विचार और उदेश जो हमारे अंदर है हमें पापी साबित करते रहते हैं इसलिए अच्छे कर्म करके अपनी कोशिश या गर्व से मोक्ष प्राप्त करना एक गंदे बरतन का बस बाहर से ही साफ करना और फिर से इस्तमाल करने जिसा है यह रास्ता संभव नहीं है यह अंदर की बिमारी का बाहरी इलाज है उपर उपर से तो हम अपने धर्म की चाहे वो कोई धर्म ही क्यों नहों अच्छे भक्त लगते हैं पर अंदर जूट, अधर्म, क्रोध और लालत से बरे हैं यह हमारी बाहरी आखों से तो हमें नहीं दिखाए देता पर परमेश्वर सब जानता है और देखता है दोस्तों, आगे हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सांसारिक गुरू और ज्यान दर्शन से मोक्ष प्राप्ति हो सकती है बाइबल में लिखा हुआ है यहुना की पुस्तक इसका तीसरा अध्यार और तेरा वचन में कोई स्वर्ग पर नहीं चड़ा बस केवल वही जो स्वर्ग से उत्रा है अर्थात प्रवेश्य मसी यदि कोई सांसारिक मनुश्य अपने बुद्धी, ग्यान, दर्शन, चमतकार या तंत्र मंत्र से आपको प्रवावित कर अपने पंथ में ले आए तो इस मार्ग में ना तो हमें पापों से मुक्ति मिलेगी और ना ही आत्मा का मोक्ष प्राप्थ होगा बस अंत्र में मृत्यों और नरक की आख से हमारा मिलन होगा दोस्तों, मैं जो सत्य आपके साथ बाटना चाहता हूँ वो यह है कि मोक्ष मुफ्त है जी हाँ, आपने ठीक सुना, मोक्ष मुफ्त है स्वयम परमेश्वर ने इसकी कीमत चुकाई है आईए, इस सत्य को हम जाने बाइबल में लिखा है यहोना कि पुस्तक, इसका तीसरा अध्याय और सोला वचन में परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एक लोता पुत्र ये शुमसी दे दिया कि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश्णा हो परंतु अनन्द जीवन पाए मोक्ष की कीमत बस इश्वर ही आदा कर सकते हैं वह इसलिए कि बस उने ही मोक्ष की कीमत मालूम है और यह कीमत है एक पवित्र पावन बलिदान पवित्र इसलिए क्योंकि परमेश्वर पवित्र है इसी कारण प्रभईश्य मसी एक मात्र सत्य आउतार बने शरीर धारन कर और क्रूस की मृत्यु द्वारा पवित्र खुन बहाए सर्वसिद्ध बलिदान हुए और मृत्यु के बलिदान के तीसरे दिन प्रभईश्यू फिर जीवित होते हैं चालिस दिन तक लोगों के बीच रहे कर देखते ही देखते विस्वर्ग की ओर उठा लिये जाते हैं इस तरह प्रभईश्यू, मार्ग, सत्य और जीवन बन हमारे मौक्षताता बनते हैं और ईश्वर के प्रेम द्वारा मनुष्य की मौक्ष्टी कीमत आदा करते हैं दोस्तों, यदि आप ईश्व मसी को मौक्ष प्राप्ति हेतु गरहन करते हैं तो मेरे साथ इस प्रात्ना को आवश्य दोराएं आईये हम मौक्ष ही तो प्रमेश्वर से प्रात्ना करें प्रवईश्यू, मैं पापी मनुष्य हूँ मैं विश्वास करता हूँ कि आपने मेरे पापों की और मौक्ष की कीमत अपने पवित्र खुन से आदा की है मेरे पापों को शमा करें, अपनी आत्मा के द्वारा नया जीवन दे और मुझे मौक्ष प्रदान करें, आमीन प्रम्पिता ने जगत से इतना प्यार किया, अपना एकलाता बेटाई शूदिया जो कोई विश्वास करें उस पर, दाश नहूं पर जीवन पायनन सुनो सुनो यह सत्य वचन, सुनो सुनो इश्वार का वचन सुनो सुनो यह सत्य वचन, सुनो सुनो इश्वार का वचन